हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तू माई योट्यूब चैनल, आज मैं आप रोगों को बताऊंगी कि हम अपने फोन में PDF कैसे बना सकते हैं आज के टाइम पे ओनलाइन स्टडीज की वज़े से PDF बनाना बहुत इंपोर्टेंट हो गया हमारे स्कूल, कोलेजिच, सभी में असाइमेंट, टेस्ट, सब PDF के थ्रूरी सब्मिट के जाते हैं तो PDF बनाने के लिए तो step हैं वो मैं आपको बताऊंगी उससे पहले अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजेगा और मेरे चैनल को सस्क्राइब चरूर कीजेगा आएए फ्रेंड्स आप हम स्टार्ट करते हैं कि हम अपने फोन में PDF कैसे बना सकते हैं उसके लिए सबसे पहले आपको डॉक स्कैनर अपको इंस्टोल करना होगा प्ले स्टोल पे जाके मेरे फोन में इंस्टोल है तो मैं इसे ओपन कर लेती हूँ ये कुछ सेव कीवे PDF हैं जो मेरे फोन में हैं अगर आपको PDF बनानी है तो आप चाहें कैमरे के थ्रिव पिचर्स लेके भी बना सकते हैं मैं गैलरी से बना रही हूँ गैलरी में जो भी फोटो सेम हैं या पिचर्स सेम हैं उनके थ्रिव तो उसके लिए हम गैलरी वाले ओप्शन पर क्लिक करेंगे अगर आप चाहें तो इसको camera वाले से भी ले सकते थे यहां से हम 4 documents सलेक्ट कर लेते हैं अप जितने pages की चाहें उतनी pages की बना सकते हैं मैं चार page सलेक्ट कर रहे हूँ इनको सलेक्ट करने के बाद हम जैसे ही ok पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास option आएगा crop का आप अपने तरीके से इसको adjust कर सकते हैं छोटा बड़ा जिस size का आप चाते हैं उसको आप crop कर सकते हैं अगर side में extra part picture क्लिक करते time आ जाता है तो ये option उसके लिए बहुत अच्छा होता है हम इसको अपने paste के according crop कर सकते हैं तो इसलिए मैं अपनी चारो फोटो को crop कर लेती हूं तो ये मेरी तीसरी फोटो है इसको हम इसको भी crop कर लेते हैं अपने size के according फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छी एप है इसके त्रिव आप अपने वीडियो को easily और अपनी फोटो को स्वरी easily PDF के अंदर convert कर सकते हैं तो मैंने चारो pages को PDF के अंदर convert कर लिया है अब हम यहाँ पे एक option आता है create PDF for this file only और create PDF for entire document तो हम entire document पे क्लिक करेंगे otherwise यह सिर्फ एक page की PDF बनाएगा जिस page को हमने भी open किया हुआ है तो हम entire वाली पे क्लिक करेंगे तो देखिए हमारी PDF बन चुकी है चारो pages की PDF तयार हो गई है अब हमारे पास निचे बहुत सारे options होते हैं जिन पे हम click करके इसमें और changes ला सकते हैं जैसे इसमें हम watermark पे क्लिक करेंगे तो watermark को enable करने से यह देखिए हमारी पूरी PDF में watermark आ गया है अगर आप चाहें तो इस watermark का color भी change कर सकते हैं color के option में जाके आप जिस color का चाहें उसे choose कर सकते हैं तो मैंने blue color choose किया है तो मेरी पूरी PDF में blue color का watermark आ गया है इसके अलावा हम इसमें और भी कुछ settings के options पासकते हैं जैसे कि यहाँ पर हमारे पास एक option है settings change PDF background color तो इसमें हम कोई भी color choose कर सकते हैं यहाँ भी मैं blue color choose कर लेती हूं इसके according तो यह देखिए इस पूरी layout पे blue color आ गया है तो इस तरीके से आप PDF के background का color भी change कर सकते हैं इसके अलावा हमारे पास और भी options होते हैं like हम अपने PDF को share कर सकते हैं तो हाँ अगर आप अपने PDF का नाम change करना चाहें friend जैसे कि school और colleges में कहाँ आता है कि अपने नाम से अपने role number से भीजिए तो यहाँ आप अपना नाम अपना role number जो भी चाहें rename के option में जाके set कर सकते हैं अब यह PDF अगर हमें share करने हैं तो हम share के option पे click करेंगे यहाँ भी same entire document और for this file तो हम entire document पे click करेंगे फिर PDF और JPJF में PDF पे click करेंगे उसके बाद share पे click करेंगे तो friends इस तरीके से आप अपने videos आप अपनी photos को share कर सकते हैं easily जो PDF आपने मिलाई है यह देखिए आप उसको whatsapp आप यहाँ से भी import कर सकते हैं email भी आप कर सकते हैं आप अपनी gallery में भी इसे save कर सकते हैं तो हमारे पास बहुत सारे options होते हैं आप जहां चाहें जिस form में चाहे वैसे इस PDF को save कर सकते हैं तो friends हमारे PDF बन चुकी है पूरी तरीके से ready हो चुकी है तो friends this is only for today अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please इसे like और share जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा